नमस्कार किसान साथियो, स्वागत है आपका आपके पसंदीदा फसल क्रांती यूटूब चैनल पर किर्शी की अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें तथा बैल आइकन दवाना ना भूले ताकि आपको किर्शी की जानकारी मिलती रहे नमस्कार प्यारे दर्शको आप सभी का स्वागत है फसल क्रांती यूटूब चैनल में आज हम आपको मिलवाएंगे ऐसे यूवा सफल किसान से जिन्होंने दिल्ली विश्विद्याले से एलल भी किया है और अब गाओं सिखेडा में मश्रूम की खेतिका कारी शुरू किया है जो यूवाओ के लिए प्रेणा का एक शुरूत है दर्शको नमस्कार मैं हूँ इम्रान आपके साथ जैसा कि आप जानते हैं कि हम हर बार कुछ ना कुछ नया आपके लिए लेकर आते हैं किर्सी से संबंदित फिर चाहे बात इनोवेशन की हो या तकनिक की हो या फिर किर्सी मसीन दी की हो तो आज हम जो आए हैं बागपजी लेके गाओं सिखेडा में आए हैं और एक ऐसे सक्से मिल रहे हैं, जो बहुत ही एक यूनिक तरीके से, बहुत अच्छे तरीके से खेती को एक नया रूप दे रहे हैं, अक्सर जहां यूवा, खेती से दूर भाग रहे हैं, वहीं हमारे सामने कुछ न कुछ ऐसे उधारन सामने आते रहते हैं, जिनसे की हमको प प्रेरना का सुरोत है तो आज हमारे साथ सर मौजूद है तो दर्सकों जो आज हमारे साथ यूवा मौजूद है योगित राठी जी उनके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दू जैसा मैंने आपसे पहले भी कहा कि लोग जो हमारे आज का यूवा है वो नोकरी को प्राथ प्राथमिक्ता देता है लेकिन योगित रानाजी ने अपनी एललबी की पढ़ाई पूरी करने के बाद खेती को प्राथमिक्ता दी तो यह कहीं नहीं एक उधारन है हमारे युवाओं के लिए एक प्रेड़ना है जो कि खेती को नए आयाम एक नया रूप ते रहे हैं नए त बड़ा पढ़ता है यहां मेरे मामा गाउं है सिखेड़ा तो मेरी 2000 अगस 2020 के अंदर एललबी कंप्लीट हुई थी को रोना काल चली रहा था तो तीन-चार मही ने थे मेरे पास कि वैसके अंदर क्या करा जाए क्या ना करा जाए तो अग्रिकल्चर के अंदर मेरी सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा संपर्क हुआ क्रिशिविज्ञान के इन्द से वहां से मैंने ट्रेनिंग वगारा प्राप्त करी और फिर मैंने यहां पर मामा गाउं के अंदर अक्टूबर से अपनी इसकी प्रक्रिया शुरू करती अगर अपनी भूमी होती है तो थोड आपकी अपनी किर्शी भूमी भी है या फिर आप अपने मामा की जैसे किर्शी भूमी उसको परियोग करते हुए जो अपने यह मस्रूम की खेती शुरू देख़ए साजी हमार तो गाम पढ़ता है यहां से बहुत दूर दादालाई जमीन पढ़ती है पर यह गाउं थोड अब मैं शेहर के अंदर पला बढ़ाओं अब इंख के अंदर तो यहां पर दही तुड़ाई है और वह काम मेरे बसकी करना था नी पर जो मेरे को काम सुटेबल लगा कि हाँ भई मस्रूम का काम है इस काम को मैं कर सकता हूं तो उस काम को यह नहीं हाँ पर किया तो अब मु वीडियो देखी थी यूट्यूब के ऊपर और जो है कि हाँ भई नोट सींग प्रोफिट बट सींग वाट यू कन डू तो मश्रूम एक ऐसा लगा कि हाँ ठीक है इसको बेसिकली आप लग्जरियस वेटेबल मान लीजिए तो कि अधिकतर गाउं के अंदर यहां कोई भी चलो मुश्रूम विखेती कर लेते हैं उस पर हमने इसमें करी तो यह दो शेड लगा रखी है मैंने एक शेड का जो साइज है तीस बाई साट का साइज है और इसके अंदर रैक बना रखें रैक अभी हैं जब आम वीडियो शूट करेंगे अंदर का जब उसमें अंदर इसके लिए कृष्य विज्ञान केंद ट्रेणिंग प्रवाइड करवाता है मैं ने भी वहीं से ट्रेंग लिए और जितने भी किसान चाहते हैं इस काम बू करना वो कृषी अपने डिस्ट्रिक उनदर जिले के अंदर कृषि विज्ञान केंद से आप संपर्क करके आप आ सिर्ट किसी भी काम को सुरू करने से पहले समस्या सबसे पहले सामने आके खड़ी होती हैं तो आपके लिए नई चीज थी मसरूम की खेती और पूरा सैट अप करना एक एक चीज को देखना पर रखना फिर रिसर्च करना बड़ी मुझकिल परकिर यहोगी मुझकिल ऐसा था मेरे कृटबर से मैं यहां पर आ आगया था कि काम मेरी को करना है उससे कर्टे करते मेरे को 15 अक्टूबर मेरे काम की शुरुवात हुई विच के अदर भूष बंता है बस बगएर तो यहां पर थाही पर लेकिन उस खाद के अंदर कही साए रो मेट्रियल सम्दिए को को तो फिर संपर्क रोघिए कहीं और से वह मंगवाई उसके बाद फिर इसके बिदर जिसन की पड़ता है जिप समवाम तूर पर बिलोकों के अंदर यह पर भान के टाइम पर यहां पर ट्रेनिंग भी एक चीज़ों को मतलब एक स्ट्रक्चर भी तैयार किया पूरे तरीके से तो लागत की बात जब आती है तो किसान यहां तो कदम खीज लेता है यह फिर एक दम कि आगे जो है बढ़ जाता है तो लागत की अगर हम बात करें देखिए इसके अंदर ऐसा है जो म अगर दुहां अगर आप लें तो अगर अगर आप पर इसके अंदर आप पोने डो लाग रुपे आप एक निवह माल लो दोसाइड होगो एक जाड़ केनर पुने दो लाग रुपे और कोस्त इसलिए उसलिए हो कि हमारे चेट कर दो होता नहीं है तो यहां पर जो लेबर ह है लेबर भी आपको इसके अंदर थोड़ी वैसे करनी पड़ते हैं कि वह अपने हिसाब से मांगते हैं फिर दूसरी चीज जब पहली बार काम स्टार्ट करते तो मिसलेने सीजे बहुत साही रहाती है उस वैसे इसके अंदर रहता है और बाकी मार्स तक जब यह काम खतम होग जबी पूरा कोस कटिंग का हर एक चीज का सारा वह मैं आपको चीज का बताता हूं एक उमीद हमें बनती है सर तो जैसे आपने सुरू किया और आपको बिल्कुल एक सुरुवात है तो आपको लग रहा है कि लागत तो आपकी एक होगी लेकिन प्रोफिट उतना आप प्रोफिट निकला है और पहले फ्लश के अंदर अंदाजन यह कहते हैं जितनी में ने सुना है टेनिंग के अंदर भी कि जितनी आपकी कमपोस्ट है इस सीजनल मुश्रूम की खेती के अंदर 30 पर सेंट उसका आप आउटपुट ले सकते हैं जो इसके सीजन है वह आप अक कोना प्रोफिट हम से ले सकते हैं देखे जी प्रोफिट गरों देखो मैं आपको इसमें अभी कुछ आखलन देहीं नीसकता है कि मेरा भी पहला ही पहला काम है और अभी मेरा पहला फ्लस्ति निकला अंदर दोनों शेड के अंदर से मेरा जए 15 कॉंटल माल भी तक निकल मेरा माल साइज बड़ा होने के विए से खराब भी हो गया था तो पर लेकिन जो है पंद्रा कोंट्र माल मेरा अभी तक निकल चुका है और मंडी के अंदर तो रेट अपन डाउन अपन डाउन चलते ही रहते हैं मंडी का जैसे जिक्र किया मार्केट बड़ा माईने रखता है में चीज जो किसान जो हमारा यहां का पीछे किसान उत्तर परदेश का फशल सारी बोले उसमें ऐसी कोई जिक्रतने पर जो में चीज है मंडी तक माल पहुंचाने की अब मेरे पास तो अपनी खुट की गाड़ी किसी का 10 किलो में हैं तो उसके लिए यह तो गवमें देगा या अपने परिवार के अंदर ही ही देगा सर शुरुवात करते टाइम जो कुछ चीज़े होती है मतलब चाहे कोई भी खेती हो लेकिन ध्यान रखना पड़ता है कि कुछ नेगेटिव फॉल्स चीज़े भी होती है तो अगर मान लिजे कोई मस्रूम की खेती करना चाहता है जैसे आपने शुरुवात की तो किन बातों क यह बहुत ही सेंसिटिव खेती है टेक्निकल खेती है इसके अंदर ऐसे नहीं के भई गहूं का है या गन्ने का खेत है अपना पैसे दूंदे चले गए शेड के अंदर जो लोग जाते हैं जिन को मतलब इनका भी आप एक अटेश्मेंट साही मान लोग जो लोग इसके बात हुई दूसरे तो उन्होंने बताया कि जो यह आवा जाही आप इसको बंद करोगे तो काफी अच्छा रहेगा को कि इनके अंदर इंफेक्शन आने का खत्रा है और दूसरी चीज जो इसके अंदर में चीज तो इसके अंदर जो सारा खेल है हवा पाणी और तापमान क कि खेती है उसको ठंडे प्रदेसों की खेती माना जाता है जैसे सिम्ला हो गया जी उतरा खंड हो गए इन शेत्रों में अधिपतर इसकी खेती भी ओत आ लेकिन आप देखा जा रहा है कि जो हमारे जो मैदानी खेत्र है जैसे हरी या वेश्टन यूपी फो गया इन शेत्र और इंटरनेट और रेफ यहां, जो गाउं के यूथे उन वहा भी फोन आए है, यूटीव आए, इंटरनेट आए। जो चीज शेयर के निदर पहले पहले पहुंची वह अब पाउने यूज़ेशन कर रहे हैं तो जो जितने भी यूवा है हर को यूवा आज कल स्कूल लिटरेट है ऐसी बात नहीं कि पांच वी पास दस वी पास ही रहते हैं सब लोग यहां पर अपने इगरेशन तक भी करते हैं तो अपना सब लोग उसके अंदर किसी भी चीस से प्रोसान होगा इसमें काम का सकते हैं रही बात इसकी दिए दिए देखो जमीन जो øreड़ाइनलाकों के अंदर उने की ताप मान यहां का भी उतना ही रहता था यह इस है उसको ताप मान चाहिए पच्सझी डुगरी इस आपर रिया तापमान भी सक कम हो जाता है, तस डिग्री हो गया या ज्यार्ट डिग्री हो गया उसके अंदर आपकी प्रोडक्शन स्लो हो जाएगी पर प्रोड़क्शन आपकी खतम नहीं होगी, जैसे आप देखते हैं कि वह गेहों का सीजन है, कुछ ने किसी ने पहले सब्यां Defy Oh sir अजकल सभी देख रहें कि जो क्रीजा ना एक मतलब अगर हम बात करें तो खेती को एक मतलब बहुत तो तो स्रहनी में लोग यह समझते हैं कि वह नी बच्टा और हमें कोई आमदानी नहीं होने वाली तो जो हमारे और जो शहरो के हम लोग देख रहे हैं यूवाद लोग हैं वो खेती को पना रहे हैं और नई तकनीक के साथ खेती को कर रहे हैं तो ऐसे जो हमारे यूवा है उनको अप क्या कहना चाहें देखिए इसका कारण सबसे पहली यह है अब जो शुरूआज से गाउं के अंदर रहा हैं मैं भी शहर से अजहां गाउं की तरफ आया मेरे पिता जी से कह रहे कि हुआ अधके हो बहुत बहुत कर लेकिन अधिल कि कढ अपकूं को रही हैं बहुत सारी समस्य आइं जैसे कि इसम veil साथ हैं तो उसके बार भी क्या आप इसकी मसरूम की खेती को जारी रखेंगे और अगर कुछ अलग और भी आप खेती में नया करने का प्लान करने तो देखे ऐसा है मेरी तो यह अग्रिकल्चर हो भी है और कि सीजनल फार्मिंग मेरी इस बार पूरा है तो मेरा ट्रायल बेस आप मान लीजिए प्रायल बेस के अंदर शुरू-शुरू के अदर जब को एक्सपेरिमेंट होता है तो इसके अंदर गाटा भी हो जाता है वो तो इसका मैं उसमें कुछ टेंशन में लेकर चली नहीं रहा हो जी जिस तरह इसके आउटपूट आएगा उस हिसाब से इसके अंदर काम देखेंगे बाकी सीजन काम तो करेंगे करेंगे और बाकि अगर हुआ तो इसका क्या पता बारा महिने का प्रांट लगता उसकी भी हम प्रक्रिया अपनी जारी करते हैं इसके मेरा कहना यह है दे प्रुआ ऐसे आटते हैं पर लेकिन उस वीडियो को देख के उस चीज को अपराने का और जो आपने मान सिकता आपने ले ली उस काम को करने की संताप अगर अपने अंतर लेकर कर आएंगे गो जितने भी गाउं के यूत है तो ऐसा कोई काम दोल प्रांड और झालूरा erश जो है एक किसान परिवार से तालुक रखते हैं लेकिन इनकी जो है कई पीडियास ऐरों में पलीवडी हैं उसके बावजयों दिनको खेती से कहीं से कहीं तक भी इनका जुडाओ नहीं है उसके बावजयों दिनों ने ट्रेनिंग लिए खेती की तरफ इनका आकरसन वुआ और इसके लंबाई के बैठ लेयर की है लेयर की लेंथ की शेड की ऐसे भाई साट फिट साट फिट है हाँ और चुड़ाई हमने इसकी दो फिट करी है पर 30 वाई साट का लिखल उसमी बड़ा आदमी अपनी सहुलियत से निकलने इस इपना इसे यह है अगर हम इसको तीज करें तो निकलने के जगए बहुत चोटी रहती है तो है चिग है फेक्षपेकी पैप्डीरे सेरोकत्त वार्जोड़े फेसरी से लेते लिएधियो परस राभास करें जो एक्षपूरा। रूख जाओ थे रूखो को सफ्रोकस्कारे जाजे शुरूखना भी वीडियो थाना, यह सबस्सक्षपर रसे रखें कर दो जो बदो कि एंग, कि ये प्रली तर्थ जवाद ए समुनकिया को सभादा कि भांभ तो जब कि जए जबार ग्यांग कि ये जफ़गें कॉतला विए जब जब हम जब ग्यास गरता हुआए्ट इनरे पहले से जब दो जब तो जब कि ये हमे पहलेता हुआए्टों, इनर जी मैं डोक्टर देव कुमार किर्शी विज्ञान के अंदर बागपत से बागपत के अंतरगत यह दो गाओं गोदलिये हुए है निकरा परियोजना के अंतरगत एक हमारा सिखेडा है और एक पटूली है सिखेडा गाओं है हमारा यह जो है निकरा परियोजना के अंतरगत आता है और योगीत राठीजी जो है यह बहुत ही परगतिसील किसान है साथ में पढ़ाई करने के बाद में युवाओं के लिए एक प्रेणा सरोत भी है इन्होंने खुद इच्छा जाईर की कि मैं कुछ अ यहां पर हुर्टी कल्चर वाले हैं तो इन्होंने एक उधारन पेश किया है यहां के लिए और बहुत ही अच्छे किसान है निकरा परियोजना नैशनल इनोवेशन और क्लाइमेट रिजिलेंस अग्रिकल्चर है यह तरीकत है एक पहल है भारत सरकार की जिसके दुआरा की ह तो पाणी की खबत ज़्याद है चाही है तो पाणी की ज़्यादा से ज़्यादा हो रही है निकरा परियोजना के नंतरगत हम झीसानों को यह रहां को इक पाणीश चलाए उनकरा के लिजह करतें में और यहमारे इस सकते हो मिहें उनपानी बहुत हेलफुल हैं उसमें कहीं न कहीं हमको सुधार भी दीख रहा है जैसे कि अभी हमने जहें ग्यों की लेट वेराइटी दी थी जो डीबी डवलू जो है 90 है वह वेराइटी दी थी यह उसके अंतरगत जो है किसान उसमें अपना ब्रीडर बीज बना करके और खिसान आप्त कर सकते हैं क्योंकि घटता हुआ जमीनी इस तर जिसके पास कभी जो है सो या पचास बीकी जमीन होती थी आज घट करके 10 या 20 बीकी जमीन रह चुकी है निकि हमारे यहां पर खेती का छेतरफल भी घट रहा है तो कम छेतरफल में अधिक उत्पादन पर आप्त कर सक झाल